दोस्तों, मोदी साहब दुनिया भर में जाने जाते हैं एक तीर से अनेक शिकार करने के लिए। तो मोदी जी अगले सप्ताह जा रहे हैं अफ्रीका। लौटते समय वो खाली तो आएंगे नहीं, वो यात्रा कर रहे हैं Greece की। ये यात्रा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि 40 साल बाद, जी हाँ, 1983 में इंदिरा गांधी को फुर्सत मिली थी Greece की यात्रा करने की। ये Greece वही है जिसका टर्की के साथ 36 का नहीं 72 का आंकड़ा है। इनकी जो लड़ाई है वो आज की नहीं, 200-300 साल पुराना विवाद है, चलता रहा है और चलता रहेगा। एक बार नहीं अनेक बार हम लोगों ने देखा है जहां हर मुद्दे पर टर्की Pakistan का साथ देता है, वहीं Greece भारत के लिए मजबूती से खड़ा रहा। चाहे 2019 का मामला हो, जब भारत ने कश्मीर के ऊपर से धारा 370 हटाई तो टर्की ने Pakistan के पक्ष में टरटर किया था, लेकिन Greece ने ऐसा कुछ नहीं किया। तो उसी Greece की अगर आप मैप पर लोकेशन देखें तो मेडिटेरेनियन सी के ऊपर आप देखिए पूरा यूरोप है, और भारत को अगर यूरोप में घुसना है तो रास्ता बन रहा है Greece. और ये Greece ने खुद कहा है भारत से, उनका कहना है कि हमारे यहाँ टैलेंट की कमी है, हमें ह्यूमन रिसोर्स चाहिए, तो भारत अपने लोगों को एक्सपोर्ट करेगा Greece में ताकि ग्रीक इकोनॉमी को हिंदुस्तानी मैन पावर मिल सके। साथ में दोनों देशों के बीच संबंधों को कॉम्प्रिहेंसिव strategic partnership का रूप दिया जा रहा है। मतलब भारत और Greece की दोस्ती उस मुकाम तक पहुंच गई है कि वो टर्की के गले की हड्डी बनेगा। जब टर्की हमारी चिंताएं कम नहीं करता तो हमने उसकी चिंताएं बढ़ाना चाहिए। भारतीय मामलों में टांग अड़ाने के पहले टर्की 100 बार सोचेगा, क्योंकि अब भारत को मेडिटेरेनियन सी में टर्की के मुंह के सामने उपस्थिति मिल गई है। अगर उसने भारत की तरफ उंगली भी उठाई भविष्य में तो भारत उसका जीना हराम कर देगा। और हाँ दोस्तों, आगामी रविवार को हम आयोजित कर रहे हैं लाइव प्रैक्टिकल पर आधारित आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कोर्स। एआई आपकी जिंदगी को आसान बना देगी, घंटों का काम चुटकी बजाते पूरा हो जाएगा। इसलिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।